तो ये हमारे पास Boult Rover Pro smart watch and complete इसी की हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। अनबॉक्स करते ही सबसे पहले हमें यूजर मैनुअल एंड एक वारंटी रजिस्ट्रेशन कार्ड देखने के लिए मिल जाता है यहाँ पे। उसके बाद सेपरेट स्मार्ट watch डायल हमारा देखने के लिए मिल जाता है बॉक्स के अंदर। एंड बॉक्स में यहाँ पे हमें थ्री स्टेप्स देखने के लिए मिल जाते हैं। एक जो है स्मार्ट watch के साथ आता है, दो एक्स्ट्रा यहाँ पे फ्री स्टेप्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। एंड साथ ही में एक यहाँ पे हमें मैग्नेटिक चार्जिंग केबल देखने के लिए मिल जाता है, जिसका यूज करके हम स्मार्ट watch को चार्ज कर सकते हैं। फाइनली आते हैं स्मार्ट watch पे, तो यहाँ पे एक स्टेप जो है यहाँ पे मैंने अटैच कर लिया है एंड यहाँ पे चेंजेबल स्टेप्स है, तो तीनों में से कोई भी स्टेप्स जो है आप यूज कर सकते हो अपने हिसाब से। एंड जो स्टेप्स की क्वालिटी है वो काफी अच्छा यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, काफी सॉफ्ट है एंड काफी फ्लेक्सिबल स्टेप्स है। ऑल्सो जो है काफी लाइट वेट है एंड पहनने में भी काफी कंफर्टेबल रहेगा। बकल पे देख सकते हो आपको बोल्ट का ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाता है। बात करें डायल की बिल्ड क्वालिटी की, तो कंप्लीट यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट मटेरियल का यूज किया गया है। कंप्लीट यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक, काफी अच्छे क्वालिटी का पॉलीकार्बोनेट मटेरियल यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक साइड में बटन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे आपको माइक देखने के लिए मिल जाता है। बैक में आपको मैग्नेटिक चार्जिंग का पॉइंट देखने के लिए मिल जाता है, सेंसर्स देखने के लिए मिल जाता है। इस साइड आपको यहाँ पे स्पीकर देखने के लिए मिल जाता है। फाइनली आते हैं इसके डिस्प्ले पे, तो इसमें आपको 1.43 इंचेस का AMOLED display देखने के लिए मिल जाता है विथ 1000 Nits Brightness. तो काफी अच्छे क्वालिटी का डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाता है। एंड अगर बाहर वगैरह आप यूज करते हो, आउटडोर में यूज करते हो, तो बिल्कुल भी विजिबिलिटी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपको थाउजेंड एक हजार नीट्स का जो है ब्राइटनेस देखने के लिए मिल जाता है। एंड ऑल्सो इसमें always on display का भी फीचर देखने के लिए मिल जाता है। बाकी अगर आप डिस्प्ले पे कुछ इस तरीके से प्रेस करके रखते हो, then यहाँ से आप कुछ वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो स्मार्ट watch से ही। बाकी इसके ऐप से कनेक्ट करके वहां से आप डेढ़ सौ से ज्यादा वॉच फेसेस जो है आप सेट कर सकते हो। एंड इसके ऐप से कस्टमाइज करके कुछ इस तरीके से खुद का फोटो वगैरह भी जो है आप watch पे सेट कर सकते हो। एंड देख सकते हो जब मैंने फोटो सेट किया काफी अच्छे क्वालिटी में जो है फोटो विजिबल है। यहाँ पे बिल्कुल भी पिक्सल्स वगैरह डाउन नहीं हुए हैं, क्योंकि इसका जो डिस्प्ले है इसमें आपको 466 इंटू 466 पिक्सल्स का जो है अल्ट्रा HD resolution देखने के लिए मिल जाता है। तो कोई भी फोटो वगैरह आप वॉच फेसेस वगैरह सेट करते हो तो काफी अच्छे क्वालिटी में जो है शो होगा। सो ओवरऑल काफी अच्छे क्वालिटी का यहाँ पे आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाता है। सो अगर एक बार पहन के दिखा दूं तो देख सकते हो पहनने के बाद कुछ इस तरीके का इन हैंड लुक आने वाला है। काफी अच्छा यहाँ पे काफी क्लासी, काफी प्रीमियम जो यहाँ पे लुक आने वाला है। एंड जो इन हैंड फील की अगर मैं बात करूँ तो काफी कंफर्टेबल है। जैसे कि मैंने बताया स्टेप्स काफी अच्छे क्वालिटी का यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, तो इन हैंड जो फील है काफी कंफर्टेबल जो है देखने के लिए मिल जाएगा। बात करें और फीचर्स की, तो अगर आप यहाँ से स्लाइड डाउन करते हो स्मार्ट watch को, then यहाँ से आप बैटरी परसेंटेज वगैरह देख सकते हो, डेट देख सकते हो, डे देख सकते हो। यहाँ से फ्लैश लाइट का आप यूज कर सकते हो, यहाँ से आप डीएनडी मोड का यूज कर सकते हो, ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो, फाइंड my phone का यूज कर सकते हो। ऑल्सो जो है यहाँ से raise to wake feature on off कर सकते हो। साथ ही में यहाँ से आप सेटिंग में जा सकते हो, सेटिंग में यहाँ से आप वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आप थीम चेंज कर सकते हो, जो मेन्यू व्यू है उसको चेंज कर सकते हो। ऑल्सो यहाँ पे always on display का फीचर देखने के लिए मिल जाता है, जहाँ से always on display आप ऑन ऑफ कर सकते हो। एंड यहाँ से दो always on display स्टाइल देखने के लिए मिल जाता है, तो दोनों में से कोई भी आप सेट कर सकते हो। यहाँ से भी आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो, यहाँ से स्क्रीन टाइम को जो है आप एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ से साउंड में आप वॉल्यूम कम ज्यादा कर सकते हो या फिर फोन के ऑडियो या रिंग को ऑन ऑफ कर सकते हो। यहाँ से इन्फॉर्मेशन में जा सकते हो, watch के बारे में देख सकते हो, यहाँ से watch को ऑफ कर सकते हो, यहाँ से रीसेट कर सकते हो। ऑल्सो जो है बोल्ट ऐप डाउनलोड पे क्लिक करके यहाँ से क्यूआर कोड स्कैन करके इसका ऐप डाउनलोड कर सकते हो, जिसको स्मार्ट watch से कनेक्ट करके कंप्लीट यूज कर सकते हैं। एंड यहाँ पे हमें पासवर्ड का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो अगर आप पासवर्ड को ऑन कर देते हो, यहाँ पे पासवर्ड अगर आप सेट कर देते हो, then आप स्मार्ट watch में कोई भी अगर आपका स्मार्ट watch लेता है तो सिर्फ वो टाइम देख पाएगा, बाकी मैसेजेस वगैरह, कॉल हिस्ट्री वगैरह, कॉन्टेक्ट वगैरह जो है आपके वो बिल्कुल भी व्यू नहीं कर सकते। वो व्यू करने के लिए आपको जो वहाँ पे पासवर्ड डालना पड़ेगा। सो पासवर्ड प्रोटेक्शन का काफी अच्छा फीचर जो है यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। वही अगर आप ऐसे स्लाइड अप करते हो then यहाँ से सोशल मीडिया का नोटिफिकेशन जैसे कि व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, वो सभी नोटिफिकेशन यहाँ पे रिसीव कर पाओगे स्मार्ट watch में एंड कंप्लीटली यहाँ से जो है व्यू कर सकते हो। एंड वहीं अगर आप इस साइड स्लाइड करते हो then यहाँ से आप कॉलिंग फीचर का यूज कर सकते हो, जैसे यहाँ से कॉल आप डायल कर सकते हो, यहाँ से कॉल हिस्ट्री वगैरह आप व्यू कर सकते हो, यहाँ से जो आप कॉन्टेक्ट अगर आप जो भी सेट कर दोगे वो आप यहाँ से व्यू कर सकते हो एंड यहाँ से डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हो। एक यहाँ पे watch ऑडियो स्विच करके ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जहाँ से कॉलिंग वगैरह जो है आप ऑफ कर सकते हो। एंड इसमें आपको Single Chip Bluetooth Calling देखने के लिए मिल जाता है विद ब्लूटूथ वर्जन 5.2। तो यहाँ पे बैटरी लाइफ वगैरह काफी अच्छा आपको देखने के लिए मिलेगा एंड ऑल्सो जो है कनेक्टिविटी वगैरह वो काफी अच्छा रहेगा, काफी फास्ट जो है कनेक्ट हो जाएगा आपके स्मार्टफोन से। एंड कई बार इशू होता है कॉल आने पे नेम नहीं शो होता है, सिर्फ नंबर शो होता है, तो ऐसा कोई इशू इसमें नहीं आने वाला है। एंड कॉलिंग के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम इस स्मार्ट watch में आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि इसमें आपको Single Chip Bluetooth Calling का फीचर देखने के लिए मिल जाता है। एंड बात करें कॉलिंग की, तो कॉल अगर आता है तो कॉल को आप रिसीव कर सकते हो या रिजेक्ट कर सकते हो, या फिर यहाँ पे आप क्विक रिप्लाई भी कर सकते हो। एंड क्या रिप्लाई करना है वो भी आप इसके ऐप से कस्टमाइज कर सकते हो। एंड अगर आप कॉल को रिसीव कर लेते हो then वहां से जो है आप म्यूट कर सकते हो, वॉल्यूम कम ज्यादा कर सकते हो, ऑल्सो जो है कॉल को फोन पे ट्रांसफर कर सकते हो एंड कॉल को रिजेक्ट कर सकते हो। एंड बात करें इसके स्पीकर एंड इसके माइक की क्वालिटी की, तो काफी अच्छा, काफी लाउड जो है यहाँ पे आपको स्पीकर देखने के लिए मिल जाता है। सामने वाले का वॉइस वगैरह जो है काफी क्लियरली जो है आप सुन पाओगे। एंड ऑल्सो इसका माइक काफी अच्छे क्वालिटी का देखने के लिए मिल जाता है। तो अगर आप थोड़े दूर से भी अगर आप बात करते हो तो वॉइस को काफी अच्छे से कैप्चर कर लेता है एंड काफी क्लियरली जो है साउंड सामने वाले के पास जाता है। सो bluetooth calling के भी मामले में ये स्मार्ट watch काफी बेस्ट है। ऑल्सो आप यहाँ से स्टेप्स, डिस्टेंस, कैलोरीज काउंट का यूज कर सकते हो, यहाँ से आप हार्ट रेट मॉनिटरिंग का यूज कर सकते हो, एसपीओ टू मॉनिटरिंग का यूज कर सकते हो, ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग का फीचर देखने के लिए मिल जाता है, स्लीप मॉनिटरिंग का भी फीचर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, म्यूजिक कंट्रोल का यूज कर सकते हो, ऑल्सो वेदर अपडेट भी आप यहाँ से व्यू कर सकते हो। वहीं अगर आप इस साइड स्लाइड करते हो तो मेन्यू ओपन हो जाएगा, जहाँ से आप स्पोर्ट्स मोड का यूज कर सकते हो एंड इसमें आपको हंड्रेड प्लस जो है स्पोर्ट्स मोड देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ से एक्टिविटी डाटा में अगर आप जाते हो तो स्टेप, डिस्टेंस, कैलोरीज काउंट देख सकते हो। यहाँ पे एसओएस कॉल का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो इसके ऐप से अगर एसओएस में जो नंबर आप सेट कर देते हो तो यहाँ से डायरेक्ट आपको क्लिक करते ही उस नंबर पे कॉल लग जाएगा। तो इमरजेंसी में काफी अच्छा ये फीचर है, आप इसको यूज कर सकते हो। ऑल्सो बोल्ट हेल्थ करके एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ से भी आप heart rate monitoring, blood pressure monitoring, blood oxygen monitoring, sleep monitoring and breath exercise भी जो है आप यहाँ से कर सकते हो। यहाँ से भी आप वेदर अपडेट व्यू कर सकते हो, म्यूजिक कंट्रोल का यूज कर सकते हो। यहाँ से भी आप मैसेजेस वगैरह देख सकते हो। अगर आप क्लॉक वाले ऑप्शन में जाते हो तो यहाँ से आप अलार्म सेट कर सकते हो। स्मार्ट watch से ही आप यहाँ पे अलार्म सेट कर सकते हो। यहाँ से टाइमर एंड स्टॉप watch का भी आप यूज कर सकते हो। ऑल्सो यहाँ पे आपको एक इनबिल्ट Game देखने के लिए मिल जाता है जो कि आप फन या टाइम पास के लिए खेल सकते हो एंड काफी इजीली जो है वर्क करता है, कोई भी लैग वगैरह मुझे देखने के लिए नहीं मिला। ऑल्सो यहाँ से वॉइस असिस्टेंट का भी यूज कर सकते हो। अगर अदर में जाते हो तो यहाँ से फाइंड my phone का यूज कर सकते हो। सो फाइंड my phone वाले ऑप्शन का अगर आप यूज करते हो तो स्मार्ट watch जो है रिंग करना स्टार्ट हो जाता है। एंड अगर स्मार्ट watch इसके ऐप से अगर फाइंड my smart watch का यूज करते हो then जो है स्मार्ट watch में भी रिंग होता है। सो ये काफी अच्छा फीचर है। ऑल्सो यहाँ से फ्लैश लाइट का भी यूज कर सकते हो एंड इसमें Calculator का भी फीचर देखने के लिए मिल जाता है। आप छोटे मोटे कैलकुलेशन के लिए Calculator का यूज कर सकते हो एंड यहाँ से भी जो आप सेटिंग में जा सकते हो। बात करें अगर हम साइड बटन की तो इसको आप बैक आने के लिए यूज कर सकते हो कुछ इस तरीके से। ऑल्सो जो है आप डिस्प्ले को कुछ इस तरीके से ऑन ऑफ करने के लिए भी यूज कर सकते हो। एंड अगर आप इसको प्रेस करके रखते हो कुछ इस तरीके से then यहाँ से आप पावर ऑफ कर सकते हो, रिस्टार्ट कर सकते हो एंड रीसेट भी कर सकते हो। बात करें इसकी बैटरी लाइफ की तो आराम से यहाँ पे आपको सेवन डेज सात दिन का जो है बैटरी लाइफ देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन अगर आप bluetooth calling या always on display का यूज करते हो तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको एक से दो दिन का बैटरी लाइफ देखने के लिए मिलेगा। सो बैटरी के भी मामले में काफी अच्छा स्मार्ट watch है। साथ ही बात करें तो इसमें आपको IP68 का वाटर रेसिस्टेंट रेटिंग देखने के लिए मिल जाता है। सो पानी या पसीने वगैरह से कोई भी इशू नहीं होने वाला है। हैंड वॉश करते समय भी यूज कर सकते हो, बारिश समय भी, बारिश में भी आप यूज करते हो तो कोई भी इशू नहीं होगा। ऑल्सो स्विमिंग करते समय भी आप इसको यूज कर सकते हो। तो 1.5 मीटर से ज्यादा अंदर पानी के नहीं डालना है। बाकी बोल्ट एक्टिव नाम से ऐप है जिसको डाउनलोड करके एंड इसको कनेक्ट करके कंप्लीट वहां से काफी सारे फीचर्स आप यूज कर सकते हो एंड काफी सारे चीजें जो है जो आप स्मार्ट watch में कस्टमाइज कर सकते हो। बात करें इसको बाई करना चाहिए नहीं, खरीदना चाहिए नहीं, सो इसमें आपको काफी बड़ा amoled display देखने के लिए मिल जाता है, एक हजार निट्स का ब्राइटनेस देखने के लिए मिल जाता है, ऑलवेज ऑन का फीचर देखने के लिए मिल जाता है। ऑल्सो bluetooth calling काफी अच्छा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। एंड इसके साथ आपको थ्री स्टेप्स देखने के लिए मिल जाते हैं, एक स्मार्ट watch के साथ एंड दो जो है यहाँ पे फ्री स्टेप्स देखने के लिए मिलते हैं। सो बिल्कुल आप इसको परचेस कर सकते हो। तीन हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए इसका प्राइस रहने वाला है। लेकिन इसके लॉन्च के कुछ समय तक जो है इसका प्राइस दो हजार चार सौ निन्यानवे रुपए रहेगा। एंड इसका लॉन्च डेट है बारह अप्रैल दो हजार तेईस, ट्वेल्व पी एम में जो है ये लॉन्च होगा। आप इसको फ्लिपकार्ट या boultaudio.com वेबसाइट से जो है परचेस कर सकते हो। सो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से फॉलो करके मैसेज करके पूछ सकते हैं। एंड वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, thank you, जय हिंद।